अभी मेरे पास है infinix gt 10 pro और मैं इसको एक मंथ से यूज़ कर रहा हूँ। मैंने इसका अनबॉक्सिंग की video अपने चैनल में डाला हुआ है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। एंड इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8050 का, उसके हिसाब से ये फ़ोन की performance काफ़ी हद तक अच्छी है। मैंने इसमें गेमिंग टेस्ट किया है, इसमें मैंने कॉल ऑफ ड्यूटी, पबजी को हाई ग्राफिक्स में चलाया है, काफ़ी देर तक चलाया है फ़ोन हीट होते तक, फिर भी काफ़ी हद तक अच्छा एक्सपीरियंस मुझे दिया है। इसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है एंड बहुत कुछ है इस फ़ोन में। और इसका जो एक्स अरेना है उसके भी बहुत सारे फीचर्स हैं, मैजिक बटन है इस फ़ोन के feature, processor, build quality, camera, display, इसका स्टीरियो स्पीकर, डिस्प्ले है। एंड यहाँ पर जितना भी कुछ है इस फ़ोन के अंदर, एक मंथ में मैंने जितना भी एक्सपीरियंस किया है सभी के बारे में आज आपको मैं बताऊंगा। तो गाइस video को लास्ट तक जरूर वॉच करना एंड video पसंद आएगी तो यार प्लीज़ video को लाइक कर देना एंड कमेंट कर डालना, आपके ओपिनियंस मेरे लिए बहुत ज़्यादा कीमती रहते हैं।
तो गाइस video में लास्ट तक बने रहिएगा एंड video पसंद आएगी तो video को लाइक जरूर करना। तो शुरुआत करते हैं इसके फीचर्स से।
इन्फिनिक्स के फ़ोन में XOS रहता है बेस्ड ऑन एंड्रॉयड। यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें एंड्रॉयड वर्जन 13 का है एंड इसमें eight G B RAM, two hundred fifty six G B internal storage के साथ ये मेरे पास फ़ोन है। एंड फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, 45 वाट का फास्ट चार्जर आता है इन बॉक्स। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो प्रोसेसर वो यहाँ पर डायमेंसिटी का है 8050 का, जो कि अच्छा खासा प्रोसेसर है। इस फ़ोन में 120 हर्ट्ज़ का हाई रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाता है, जो कि फ़ोन को और ज़्यादा स्मूथ चलाता है। एंड जो हम गेमिंग करते हैं, मल्टीमीडिया या कोई video देख रहे हैं, उसमें भी बहुत अच्छा तरीके से वर्क करता है। सो, काफ़ी सारे फ़ोन में गेम टर्बो रहता है, गेम स्पेस रहता है। सो इन्फिनिक्स के फ़ोन में रहता है एक्स अरेना। सो मैं जैसे ही लेफ्ट स्लाइड करता हूँ या राइट स्लाइड करता हूँ, एक्स अरेना ओपन हो जाता है। इसमें भी काफ़ी सारे फंक्शन देखने के लिए मिल जाता है, फीचर्स देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर performance को लेकर और भी ज़्यादा हैं, जैसे कि पावर सेविंग है एंड सबसे लास्ट वाला performance. सो इसमें क्या रहता है, जीपीयू एंड सीपीयू को और भी ज़्यादा हाई कर देता है। एंड नीचे चलते हैं, सो यहाँ पर ब्राइटनेस लॉक में है, ऑफ स्क्रीन एंड एंड इसमें बाईपास चार्जिंग का भी सपोर्ट है। जैसे कि मैं बाईपास चार्जिंग में इसको ऑन करता हूँ एंड 40% में करता हूँ। सो जैसे ही मैं इसको चार्ज के लिए डालूंगा, सो ये बाईपास चार्जिंग का ये मतलब है, यदि ये 40% से ऊपर हो गया तो डायरेक्ट ये फ़ोन को चार्ज करेगा, ना कि बैटरी को। मतलब कि डायरेक्ट ये चार्जिंग से चलेगा, ना कि बैटरी से, ठीक है। ऐसे इस टाइप से रहता है। एंड यहाँ पर चार्जिंग पावर भी दे सकते हो 30%, 50% एंड 100%। और भी इसमें बहुत सारे कंट्रोल्स रहते हैं, जैसे कि ये कंट्रोल, इसमें गेमिंग टेम्परेचर कंट्रोल भी है। सो मैं इसको ऑन कर दिया, हाइड नोटिफिकेशन है। एंड यहाँ पर काफ़ी सारे जो इसमें फीचर्स हैं वो नेक्स्ट लेवल के हैं। एंड सबसे अच्छा जो फीचर्स लगता है मुझे ये होता है मैजिक बटन। मैजिक बटन में क्या होता है कि ये जो इसका बटन्स है, मतलब कि वॉल्यूम बटन, वो ट्रिगर के जैसा यूज़ हो जाता है, मतलब ट्रिगर का तरह काम करता है। जैसे कि यहाँ पर मैंने प्लस को कर दिया एंड माइनस को दोनों कर दिया, नेक्स्ट कर दिया। एंड उसके बाद मैं क्या करूँगा, सो, इस प्रकार से मैंने कस्टमाइज किया है। सो मैं इसको यस कर दूंगा। उसके बाद क्या होगा, यदि मैं वॉल्यूम का ऊपर वाला बटन करूंगा प्रेस, सो यहाँ पर ऑटोमेटिक टच होगा एंड डाउन वाला बटन करूंगा सो इसमें मतलब कि ये ट्रिगर की तरह काम करता है और मुझे अच्छा खासा लगता है, लेकिन थोड़ा सा दबाने में मेहनत जाती है। इसके लिए मतलब यदि आप कोई दूसरी बटन्स में करना चाहते हैं, जैसे कि बैकपैक हो गया, मेडिकिट हो गया, ये ग्रेनेड वाला, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। सो मुझे इन्फिनिक्स में ये वाला जो फीचर्स है मैजिक बटन का, वो काफ़ी हद तक अच्छा लगता है।
यहाँ पर ऊपर में जो प्लस वाला आइकॉन है उसमें एक दो गेम या एक दो ऐप और ऐड करके यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो में दो तीन ऐप को एक साथ चला सकते हैं। एंड यहाँ पर काफ़ी सारे और भी ज़्यादा फीचर्स हैं, जैसे कि ये बैरिंग मोड में स्पीड एंड क्वालिटी, जो फ़ोन की स्पीड है एंड क्वालिटी है, काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर देगा। एंड दो तीन फीचर्स और हैं जो कि मुझे और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। देखो यार, गेम टर्बो हो गया, गेम स्पेस हो गया या एक्स अरेना है, जो भी है, बट यहाँ पर काफ़ी हद तक अच्छा एक्सपीरियंस देखने के लिए मिलता है। और कुछ इस प्रकार से आप फ्लोटिंग विंडो भी कर सकते हो, जैसे कि नॉर्मल फ़ोन चलाना है तो उसमें भी इस प्रकार से चला सकते हैं। तो काफ़ी हद तक अच्छा लगता है मुझे।
जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, इसमें मैंने 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट में मैंने सेट करके रखा है। सो जो मेरा एक्सपीरियंस है अभी इस फ़ोन में काफ़ी हद तक अच्छा है। जैसे कि मैं यहाँ पर हाई एफ पी एस में खेल रहा हूँ एंड इसको जब भी मैं मैक्स सेटिंग में कर दूँगा एंड हाई रेस है, शेडो ऑन है, फिल्टर एंड ओशन में सेट करके रख दूंगा। सो आप देख सकते हो पहले थोड़ा सा ऐसा लग रहा था कि फ्रेम ड्रॉप हो रहा है, जैसे ही मैंने जो सेटिंग्स है उसको हाई ग्राफिक्स में सेट किया, स्क्रीन में अच्छा खासा frame rate and touch sampling rate and जो एफ पी एस है अच्छा खासा देखने के लिए मिल रहा है। यदि हम इसमें गेमिंग भी करें सो काफ़ी हद तक गेमिंग हो सकती है अच्छी। एंड इसमें स्टूडियो स्पीकर है, डुअल स्टूडियो स्पीकर, जो साउंड है काफ़ी लाउड आता है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि मैंने एक मंथ से इसको यूज़ किया है, सो मैं जानता हूँ इसमें जब मैं गेमिंग करता हूँ तो अच्छा तरीके से मैं पता लगा लेता हूँ बंदा कहाँ पर है, ऊपर नीचे आगे पीछे कहाँ पर है। सो इसमें मल्टीमीडिया में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा साउंड करता है। मैं बार-बार इसमें गाने ज़्यादा सुनता रहता हूँ, सो इसको प्ले करता हूँ, काफ़ी क्रंची साउंड है एंड थोड़ा सा बेस भी आता है। स्पीकर शायद यहाँ पर है, जैसे ही मैं कोई सॉन्ग प्ले करता हूँ तो यहाँ पर थोड़ा सा वाइब्रेट होता है, जो कि काफ़ी हद तक अच्छा एक्सपीरियंस कराता है। एंड इसके पोर्ट्स एंड बटन्स देख लेते हैं। सो ऊपर के साइड में एक स्पीकर है, माइक्रोफोन है, राइट साइड में वॉल्यूम रॉकर्स, एक पावर बटन है, फ़ोन के नीचे साइड में एक स्पीकर और है, चार्जिंग पोर्ट है, माइक्रोफोन है एंड इसमें हेडफोन जैक भी है। सो गेमर्स भाई हेडफोन जैक रहते तो उनको तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड इसमें डुअल स्टोरेज स्पीकर है। एंड इस फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी की मैं बात करूं सो फ़ोन पकड़ने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है एंड बैक साइड से यदि देखेंगे तो पूरा गेमिंग वाला वाइब देता है एंड ऐसा लगता है कि ये फ़ोन से हटकर है, कुछ अलग से ही डिज़ाइन दिया है। एंड यहाँ देख सकते हो रिंग लाइट के जैसा है। यदि कोई फ़ोटोज़ लेते हैं ना तो उनकी आंखों में देखना एक लाइट सी आती है। सो यहाँ पर वो लाइट नहीं आएगी, रिंग लाइट की तरह आएगी, जो काफ़ी हद तक अच्छा लगता है। इसमें ये जो लाइनिंग लाइनिंग दिख रहे हो ना, वो एलईडी लाइट है। सो मैं इसको यूज़ करके बताता हूँ। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आती है या चार्जिंग में आप इसको लगाते हो, ये एलईडी लाइट है। सो यहाँ पर इसका जो फीचर्स है, इसका जो ऑप्शन है, यहाँ चले जाते हैं एंड देख सकते हो इनकमिंग कॉल का भी है। इस प्रकार से कुछ कस्टमाइज हो सकता है ये, जैसे कि कॉल कोई करेगा तो इस प्रकार से एलईडी लाइट जलेगी, या चार्जिंग करेंगे तो इस प्रकार से लाइटिंग जलेगी, या जो भी नोटिफिकेशन आएगी कुछ इस प्रकार के यहाँ पर नोटिफिकेशन आएगी। सो यहाँ पर ये एलईडी लाइट ब्लिंक करेगी, या ब्रीथ होगी, या अलग-अलग जितने भी यहाँ पर मोड दिए हैं वो। इसमें 108 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा है, ट्रिपल कैमरा सेटअप है। एंड देख सकते हो इसका जो बॉडी है प्लास्टिक फ्रेम है पूरा फ़ोन का, बट यहाँ पर काफ़ी प्रीमियम दिखता है ये फ़ोन। और यहाँ पर इन्फिनिक्स जीटी के ब्रांडिंग है। यहाँ जो लाइनिंग दिख रही है अलग-अलग लाइट्स में अलग-अलग कलर यहाँ पर दिखाता है। एंड नाइट में कुछ इस प्रकार का एंड दिन में कुछ अलग ही यहाँ पर फ़ोन का कलर थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है। सो गिरगिट की तरह ये फ़ोन है, कभी बदल सकता है। बात करें इस फ़ोन के डिस्प्ले की, सो बिग डिस्प्ले है। यहाँ पर 6.67 इंच की full H D plus AMOLED display है। इसमें 1 बिलियंस कलर है, 10 बिट डिस्प्ले है, 900 नीट्स पीक ब्राइटनेस है जो कि काफ़ी ज़्यादा है। जैसे कि देख सकते हो आउटडोर भी काफ़ी हद तक अच्छा हो सकता है। 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ ब्राइटनेस है काफ़ी ज़्यादा है। आइट साइड का बेजल्स है काफ़ी छोटा है एंड इसका जो चिन्ह है वो भी। एंड यहाँ पर पंच होल डिस्प्ले है जो काफ़ी हद तक अच्छा रहता है। बीच में जो कैमरा रहता है उससे अच्छी खासी फ़ोटोज़ भी जाती है। एंड आइट साइड के जो बेजल्स हैं वो भी है। इसमें मतलब कि यदि हम गेमिंग करेंगे तो बिग डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है। सो एक चीज़ मुझे और भी ज़्यादा अच्छी लगती है, जैसे कि मैं कैमरा एंड वीडियो रेजोल्यूशन में जाता हूँ तो मुझे फोर के में थर्टी एफ एस देखने के लिए मिल जाता है and ten eighty P seven twenty P में thirty F S and sixty F S दोनों का सपोर्ट है।
फ्रंट कैमरा की बात करें सो यहाँ पर देख सकते हो टेन एट्टी पी में एंड सेवन ट्वेंटी पी में thirty F S and sixty F S दोनों का सपोर्ट है। एंड यहाँ पर टू के में थर्टी एफ पी एस तक की सपोर्ट है जो कि अच्छी खासी क्वालिटी में है।
एंड पबजी में आपको ग्राफिक्स सेटिंग करके दिखाता हूँ कितनी हाईएस्ट सेटिंग तक इसमें गेमिंग कर सकते हैं हम। सो ग्राफिक्स आप देख सकते हो यहाँ पर H D R and ultra H D में मैं जैसे शिफ्ट करता हूँ सो इसमें अवेलेबल तो नहीं है एच डी आर में अल्ट्रा, जैसे कि यहाँ पर फ्रेम रेट है अल्ट्रा एंड ग्राफिक्स है H D R and smooth में मैं जैसे शिफ्ट करता हूँ सो स्मूथ में अभी पबजी में अपडेट आया था तो शायद इसमें 90 एफ पी एस का सपोर्ट दिया है इस फ़ोन में, जो कि यहाँ पर Infinix GT 10 Pro है, जो कि मुझे काफ़ी हद तक अच्छा लगता है। स्मूथ में 90 एफ पी एस में गेमिंग करने का जो एक्सपीरियंस है मैंने अच्छे से किया है, काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस है और काफ़ी स्मूथ गेम प्ले भी चलता है। एंड एच डी आर में अल्ट्रा है एंड उसके बाद अल्ट्रा एच डी में मैं जैसे ग्राफिक्स करता हूँ इसमें अवेलेबल नहीं है एंड यू एच डी का तो है ही नहीं। पर कॉल ऑफ ड्यूटी जो हाई ग्राफिक्स लेवल का गेम प्ले है एंड हाई performance वाला, सो ग्राफिक्स क्वालिटी में जाता हूँ साउंड एंड ग्राफिक्स में, एंड यहाँ पर आप देख सकते हो जो ग्राफिक क्वालिटी है वेरी हाई में एंड जो फ्रेम रेट है उसको मैक्स में सेट करके गेमिंग कर सकते हैं, जो कि अच्छी खासी यहाँ पर ग्राफिक्स प्रोवाइड करता है Infinix GT 10 Pro। और मुझे काफ़ी हद तक अच्छा लगता है गेमिंग और जो नॉर्मल यूज़ है उसके लिए भी लोगों को अट्रैक्ट करता है खुद की तरफ कि भाई इसने क्या बवाल रख लिया हाथ में। सो काफ़ी हद तक अच्छा लगता है। सो मुझे तो काफ़ी हद तक अच्छा लगा, आपको अच्छा लगा नहीं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपके ओपिनियंस मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती रहते हैं। आपके जो कमेंट, आप ये बोलते हो कि इसमें ये करो वो करो, सो एक छोटी-छोटी चीज़ भी जो आप पूछते हो और आप बताते हो उनको भी मैं काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इंटरेस्ट से लेता हूँ और उनके हिसाब से वीडियोस आपके लिए लेके आते रहता हूँ। एंड अनबॉक्सिंग की video, फ़ोन के फीचर्स एंड सो आप यार video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल को पर सेट कर डालना, क्योंकि आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग सी वीडियोस लेके आता रहता हूँ अपने चैनल में, अनबॉक्सिंग से लेकर गेमिंग रिव्यू तक एंड फ़ोन के इन डेप्थ टेस्टिंग से लेकर फ़ोन के सभी फीचर्स के बारे में लेके आता हूँ। और गेमिंग गैजेट्स भी बहुत सारे लेके आता रहता हूँ जो गेमिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं वो। तो video पसंद आते है video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बाद जरूर को पे सेट कर डालना। मिलते हैं नेक्स्ट video में इंटरेस्टिंग video में। आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।